बाबा सिद्दीकी की हत्या का आरोपी शूटर हॉस्पिटल में 30 मिनट तक क्या कर रहा था? एक महीने हो चुका है, केस अभी भी अनसुलझा है। बाबा सिद्दीकी केस में गिरफ्तार शूटर शिव कुमार आए दिन एक के बाद एक नए खुलासे कर रहा है। इस बार जो खुलासा किया है उसे सुनकर आप चौंक जाएंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं Jantantra tv, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। तो क्या है पूरा माजरा, जानते हैं विस्तार से।
शूटर बोला, बाबा सिद्दीकी मर्डर का राज खोला। शूटर शिवा गौतम का सनसनीखेज खुलासा। 10 लाख की सुपारी, बाबा सिद्दीकी को गोली मारी। लॉरेंस का ऑर्डर, अनमोल के कहने पर मर्डर। एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की हत्या की जांच कर रही मुंबई पुलिस को पता चला है मुख्य शूटर शिव कुमार गौतम अपराध के बाद बांद्रा ईस्ट में गोलीबारी की जगह पर गया था और बाद में सिद्दीकी की मौत की पुष्टि करने के लिए वह बांद्रा की लीलावती अस्पताल भी गया। उसने पूरे 30 मिनट लीलावती अस्पताल के बाहर इंतजार किया। 10 नवंबर को मुंबई क्राइम ब्रांच और Uttar Pradesh special task force Shiv Kumar को यूपी के बहराइच जिले के नानपारा से गिरफ्तार किया। कई मीडिया रिपोर्ट में इस बात का दावा किया जा रहा है वो मौत की पुष्टि के लिए वापस अस्पताल गया। साथ ही क्राइम ब्रांच के वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि तब से मुंबई पुलिस उससे पूछताछ कर रही है, क्योंकि वो मुख्य आरोपियों में से एक शुभम लोकर का करीबी सहयोगी था और जेल में बंद गैंगस्टर LAWRENCE bishnoi के भाई अनमोल के संपर्क में था।
पुलिस अधिकारी ने बताया कि उसने देखा कि पुलिस पहुंच गई है और बाबा सिद्दीकी को लीलावती अस्पताल में ले जाया गया। जब उसे वहां बाबा सिद्दीकी के बारे में कोई खबर नहीं मिली तो वो लीलावती अस्पताल गया, जहां उसने सिद्दीकी की मौत की खबर सुनने तक इंतजार किया।
पुलिस ने 2 दिन बाद शर्ट और पिस्तौल वाला बैग बरामद किया। लीलावती अस्पताल में शिव कुमार ऑटो से बैठकर कोरना रेलवे स्टेशन के लिए निकला। कोरना से वो थाने गया और वहां से पुणे गया। उसने कुछ घंटे इंतजार करने के बाद फिर उत्तर प्रदेश के लिए ट्रेन पकड़ी। उसने रास्ते में अपने फोन को नष्ट कर दिया और लखनऊ में नया फोन खरीद लिया। साथ ही पुलिस अधिकारी ने सूचना दी कि तीनों शूटर हत्या के बाद उज्जैन में मिलने और जम्मू में वैष्णो देवी मंदिर जाने की योजना बनाई थी। हालांकि जब शिव कुमार के साथी शूटर हत्या स्थल पर गिरफ्तार हो गए तो वो उत्तर प्रदेश के लिए निकल गया।
वहां से वो बस लेकर बहराइच पहुंचा, जहां से उसने नेपाल भागने की योजना बनाई। गिरफ्तारी के समय वो एक सुरक्षित घर में था। पुलिस जांच में पता चला है कि दोनों आरोपी झारखंड के एक जंगल में फायरिंग की प्रैक्टिस भी करते थे और उन्हें पुणे के राजनेता को खत्म करने का काम दिया गया था। इस बीच क्राइम ब्रांच, महाराष्ट्र आतंकवाद निरोधक दस्ते और अकोत पुलिस, जिन्होंने पहले एक अलग मामले में शुभम लोनकर को गिरफ्तार किया था, कथित तौर पर पाया कि LAWRENCE BISHNOI गिरोह ने आफ्ताब पूनावाला को खत्म करने की योजना बनाई थी। पूनावाला को नवंबर 2022 में दिल्ली पुलिस ने अपने love in partner Shraddha Walkar की कथित तौर पर हत्या करने और उसके शव को काटकर फ्रिज में रखने के आरोप में गिरफ्तार किया था। पुलिस अधिकारी ने कहा, आफताब गिरोह के लिए एक उपयुक्त लक्ष्य था क्योंकि इस मामले में मीडिया में तुल पकड़ लिया था और यह उनके कट्टरपंथी विचारों से भी मेल खाता था। पूछताछ में ये भी पता चला, शूटर शिव कुमार गौतम ने प्लानिंग के मुताबिक घटना को अंजाम दिया था। योजनाओं में ये भी शामिल था कि धर्मराज कश्यप और गुरमेल सिंह को उज्जैन रेलवे स्टेशन पर मिलना था, जहां बिश्नोई गैंग का सदस्य उन्हें वैष्णो देवी ले जाने वाला था। हालांकि ये योजना विफल हो गई क्योंकि घटनास्थल पर दोनों शूटर पकड़े जा चुके थे।
एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की 12 अक्टूबर को मुंबई के बांद्रा में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पुलिस ने इस मामले में 3 आरोपियों को धर दबोचा है। शूटर शिव कुमार हत्या को अंजाम देने के बाद बहराइच भाग गया था। वहां से वह नेपाल भागने की फिराक में था। एसटीएफ उत्तर प्रदेश व मुंबई क्राइम ब्रांच की संयुक्त कार्रवाई में उसे नानपारा बहराइच से मिलकर गिरफ्तार किया गया था। LAWRENCE BISHNOI द्वारा कट्टरपंथी बनाए गए लोनकर ने कथित तौर पर नई दिल्ली के साकेत कोर्ट के बाहर पूनावाला को खत्म करने की योजना बनाई थी, जहां उसका मुकदमा चल रहा है। हालांकि योजना के साथ वे आगे नहीं बढ़ सका क्योंकि वह अभी भी दिल्ली में हत्या के लिए प्रशिक्षित शूटरों को तलाश कर रहा था। तब उसे बाबा सिद्दीकी की हत्या का काम सौंपा गया। तो आपकी इस वीडियो को लेकर क्या राय है, कमेंट कर कर जरूर बताइए और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए।